एक, दो, तीन, चार अथवा ये क्वेश्चन गलत है आपका, इसका ऑप्शन ही नहीं दिया हुआ है। रेखांकित चेक वह है जिसको भुनाया जा सकता है। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के माध्यम से चेक निर्गत निर्गत करने के, करने वाले के द्वारा किसी बैंक के माध्यम से या दूसरों व्यक्ति को हस्तांतरित कर देने के पश्चात कैसे हम भुनाया जा सकता है? अगर मतलब भंजाया जा सकता है, भुनाया जा सकता है लिखा हुआ है, तो इसको कैसे हम भंजा सकते हैं? तो स्टेट बैंक ऑफ इंडिया के माध्यम से। वर्ष 2010 और 11 के लिए व्यक्तिगत आय कर से प्राप्त आय कर पर कुल कितना चेस लगाया जाता है? दो प्रतिशत, तीन प्रतिशत, एक प्रतिशत या शून्य प्रतिशत? तो ये शून्य प्रतिशत क्या लगता है? उपकर चेस लगता है हमारे यहाँ क्या व्यक्तिगत आय कर से प्राप्त करने पे। 2011 की जनगणना के अनुसार साक्षरता आंकड़ों के विषय में निम्नलिखित में से कौन सा सत्य नहीं है? साक्षरता दर में काफी सुधार हुआ है। 2001 से 11 के दौरान साक्षरता जनसंख्या में वृद्धि हुई है, या फिर भारत की साक्षरता दर सेवन सेवेंटी फोर पॉइंट जीरो प्रतिशत से आकलित की गई है, या केरल में सख्त प्रति, शत प्रतिशत साक्षरता पाई गई है। तो इसमें केरल में शत प्रतिशत साक्षरता पाई गई है, मतलब केरल सबसे ज्यादा लिटरेट रेट में सबसे आगे है। 2011 की जनगणना के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सा राज्य साक्षरता के राष्ट्रीय औसत से नीचे है? भारत, महाराष्ट्र, गुजरात, उड़ीसा और पश्चिम बंगाल। तो कौन सा राज्य सबसे नीचे है? उड़ीसा। 2010 और 11 के लिए चालू कीमतों पर किस राज्य की प्रति व्यक्ति आय का अनुमान अधिकतम रहा है? पंजाब, हरियाणा, गोवा, महाराष्ट्र। तो सबसे ज्यादा प्रति आय अनुमान आधारित कहाँ में रहा है बच्चों? तो ये आपका गोवा में रहा है। 2011 की जनगणना के अनुसार भारत की कुल जनसंख्या में महिला जनसंख्या का अनुपात कितना है? 53.75%, 46.25%, 48.46% या 51.54%। तो ये 48.46% क्या है? तो जन महिला जनसंख्या का क्या तो अनुपात।
नेक्स्ट, सितंबर 2010 के अंत में भारत पर कुल विदेशी ऋण कितना बना रहा? तो दो सौ पंचानवे पॉइंट एट ज़ीरो ज़ीरो अरब डॉलर। ग्रामीण योजना 2007 और 12 के लिए प्रस्तावित सार्वजनिक क्षेत्र पर कुल परिव्यय कितना है? कुल परिव्यय कितना है? तो वर्ष 2009 और 10 में दूध के उत्पादक में भारत का विश्व में से कौन सा स्थान रहा था? चौथा, तीसरा, दूसरा या पहला? कौन सा स्थान रहा था? तो दूध के उत्पादन में भारत का स्थान पहला रहा था। मुद्रास्फीति के कारण जीएनपी में श्रम आस कम हो जाता है, यह किस कारक होता है? कीमतों के अपेक्ष मजदूरी पिछड़ जाती है, मजदूरी की अपेक्षा कीमत पिछड़ जाती है, कीमतों की अपेक्षा लाभ पिछड़ जाता है या लाभ की अपेक्षा कीमतें पिछड़ जाती हैं। तो जीएनपी का श्रम अंश कम होने के कारण लाभ की अपेक्षा कीमत पिछड़ जाती है, मतलब जितना हमें लाभ नहीं हो पाता है उससे ज्यादा हमें कम कीमत क्या होता है, कम मिलता है। जैसे जैसे अर्थव्यवस्था विकसित हुई राष्ट्रीय आय में तृतीयक क्षेत्र का अंश रहा, घटता है तत्पश्चात बढ़ता है, बढ़ता है तत्पश्चात घटता है, या फिर बढ़ जाता है या फिर घट जाता है, क्या होता है? तो पहले बढ़ता है तत्पश्चात घटता है। भारत में योजना व्यय मुख्यतः पूरा किया गया है आंतरिक उधार एवं अन्य साधनों से, भारत सहायता क्लब की सहायता से, आईए आईएमएफ की सहायता से, ओईसीडी देश की सहायता से। कैसे बढ़ता है बच्चों बताओ? तो अंतरराष्ट्रीय उधार एवं मुख्य संस्थानों से पूर्ति किया जाता है। क्लियर है? वर्तमान में कुल राशि प्रत्येक नोबेल पुरस्कार तहत प्रदान की जाती है एक लाख सोनार, दस लाख सोनार, एक करोड़ सोनार या दस करोड़ सोनार? तो दस करोड़ सोनार। वर्ष 2011-12 के बजट में राजकीय घाटा सकल घरेलू उत्पाद का कितने प्रतिशत है? 2.4 प्रतिशत, 4.5 परसेंट, सिक्स परसेंट या 4.6 परसेंट? कितना प्रतिशत है बच्चों?
तो 2.4 प्रतिशत है, परसेंट है। निम्नलिखित में से कौन सा एक भारत की सरकारी क्षेत्र में सबसे बड़ी व्यापक संस्था है? भारत खाद्य निगम, खादी एवं ग्रामोदय निगम, खनिज एवं धातु व्यापार निगम, भारतीय व्यापार मेला अधिकरण। तो क्या है? खनिज एवं धातु व्यापार निगम है। निम्नलिखित में से कौन सा राज्य 2001 और 11 से अवधि में सर्वाधिक जन वृद्धि अंकित की है? मतलब सबसे ज्यादा जन वृद्धि वहां पे हुआ है। राजस्थान, तमिलनाडु, महाराष्ट्र या मेघालय? कहाँ में सबसे ज्यादा हमारे के यहाँ जनसंख्या वृद्धि प्रतिशत अंकित की गई है? तो सबसे ज्यादा हमारे के यहाँ मेघालय में की गई है। सरकार की प्रौद्योगिक नीति के अंतर्गत सरकारी क्षेत्र के लिए आरक्षित उद्योग की संख्या कितनी है? पांच, तीन, छह और नौ। तो कितनी है? तो ये आपकी तीन है। उदारीकरण तथा नियंत्रणों की नीति अपनाते हुए सरकार ने अधिकांश उद्योग के लिए लाइसेंस अनिवार्य को समाप्त कर दिया। वर्तमान नीति में कितने उद्योग में औद्योगिक लाइसेंस अनिवार्य है? मतलब बहुत सारे ऐसे व्यापार हैं, उद्योग हैं जिसमें लाइसेंस होना जरूरी नहीं है, बट कौन से ऐसे ऐसे उद्योग हैं जिसमें लाइसेंस होना काफी ज्यादा क्या है, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। तो आठ, सात, छह, पांच। तो पांच कंपनियों में क्या होना चाहिए? पांच उद्योगों में, नॉट कंपनी, पांच उद्योगों में आपके लाइसेंस होना काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। जैसे जहां पे दवाई बनती है, जहां पे दवाई बेची जाती है, ये सब का लाइसेंस होना काफी इंपॉर्टेंट है। निम्नलिखित में से किस देश को भारत का सिलिकॉन सिटी कहते हैं? Silicon state of India, Goa, Andhra Pradesh, Karnataka या केरल? तो हमें सिलिकॉन सिटी कर्नाटक को हम लोग बोलते हैं। राष्ट्रीय नवीकरण कोष की स्थापना किस उद्देश्य से की गई है? खननों के नवीनीकरण हेतु, उद्योग के आधुनिकीकरण हेतु, लघु इकाई के स्थापन हेतु या उद्योग के आधुनिकीकरण के परिमाण विशाखक श्रमिक के पूर्ण स्थापन हेतु। जल्दी बताइए, राष्ट्रीय नवीनीकरण कोष की स्थापना क्यों की गई है? तो इसकी स्थापना उद्योग के अधि आधुनिकीकरण के लिए की गई है। भारत में गन्ने की पिराई से कुल गन्ने की वजन की लगभग कितनी प्रतिशत चीनी प्राप्त होती है? पांच, दस, बीस या तीस? तो कितनी प्रतिशत हमें चीनी की प्राप्ति होती है बच्चों? तो हमें बस दस प्रतिशत चीनी ही प्राप्त होती है। मतलब अगर सौ प्रतिशत गन्ना है तो उसको अगर हम लोग पेरते हैं तो उससे हमें बस दस प्रतिशत ही चीनी की प्राप्ति होती है। नेक्स्ट, सेलुलर फ़ोन के जनक कौन है? सेलुलर फ़ोन जो हमारे यहाँ आया था सेल फ़ोन, उसके जनक कौन से हैं? तो उसके जनक फ्रेड मोरिसन है। भारत में आयकर प्रारंभ करने में कौन? तो जेम्स बिलियन जो है वो उत्तरदायी है। क्लियर है? तो ये आपका पूरा रहा हंड्रेड MCQs economics के, जो कि मैंने आपको एक वीडियो में कंप्लीट करा दिया। बाकी ऐसे ही वीडियो के लिए हमारे Commerce Nation के साथ जुड़े रहिए, चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। हैव अ गुड डे बच्चों, सी यू टुमारो।